Hello guys and welcome back to Shikha classes. हम इस वीडियो में ये कुछ पॉइंट्स हैं जो डिस्कस करेंगे। पहला कि dialysis क्या होता है, दूसरा Hemodialysis क्या होता है, Artificial Kidney क्या होता है जिसको कि डायलाइजर भी बोलते हैं, उसके बाद फिर कि आखिर ये Artificial Kidney फंक्शन कैसे करता है, या Artificial Kidney का जो फंक्शनिंग है वो नॉर्मल kidney के फंक्शनिंग से कितना डिफरेंट है, क्या डिफरेंस है उसमें, प्लस आखिर क्या kidney में डैमेज हो जाता है जिसकी वजह से हमको एक Artificial Kidney की ज़रूरत पड़ती है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये देखते हैं कि dialysis वर्ड का मीनिंग क्या होता है। तो अगर डिक्शनरी के हिसाब से देखें या केमिस्ट्री के डिक्शनरी के हिसाब से देखें तो dialysis जो है वो एक तरह का सेपरेशन है लिक्विड में से उन पार्टिकल्स का सेपरेशन। किस आधार पर हम लिक्विड में से पार्टिकल्स को सेपरेट करते हैं कि वो जो पार्टिकल्स हैं वो लिक्विड के बाहर के मेम्ब्रेन के थ्रू पास कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो जब आप यहाँ पे Hemodialysis पढ़ोगे तो आप देखोगे कि वहाँ पे भी कुछ semi-permeable मेम्ब्रेन्स होते हैं और इसी तरह हम चेक करते हैं कि उस लिक्विड में से वेस्ट जो है वो बाहर निकल सकता है कि नहीं निकल सकता। हम उसी तरह का एक osmotic pressure वगैरह सब कुछ क्रिएट करते हैं। तो इसलिए केमिस्ट्री का जो ये मीनिंग है उससे थोड़ा रिलेशन है। अब हम देखते हैं कि बायोलॉजी में मेडिकल टर्म्स में dialysis क्या है। Dialysis एक ट्रीटमेंट है फॉर kidney failure. इस ट्रीटमेंट में क्या करते हैं कि ब्लड से टॉक्सिन्स को, वेस्ट मटेरियल को और जो एक्सेस fluid होता है उसको ब्लड से हम अलग करते हैं। क्योंकि क्या होता है कि जब हमारा kidney फेल कर जाता है या फिर पार्शियल फेलियर होता है, वो ठीक से वर्क नहीं कर पाता है, तो हमारे बॉडी का जो ब्लड है उसमें वे-, nitrogenous waste या कुछ और वेस्ट भी, कुछ एक्सेस fluid वगैरह रह जाते हैं, वो कम्प्लीटली kidney में प्योरीफाई नहीं हो पाते। तो वैसे केस में एक्सटर्नल इक्विपमेंट्स दे करके हमें kidney का काम करवाना पड़ता है उन इक्विपमेंट्स के थ्रू, उन डिवाइसेस के थ्रू, और ब्लड में से टॉक्सिन्स को, वेस्ट को रिमूव करना पड़ता है। तो ये जो ट्रीटमेंट है kidney failure का, जिसमें कि ब्लड को प्योरीफाई करते हैं, उसके टॉक्सिन्स को, उसके वेस्ट को रिमूव करते हैं, इस ट्रीटमेंट के प्रोसेस को dialysis बोला जाता है। अब ये जो dialysis का प्रोसेस होता है ये दो तरह का होता है, एक Hemodialysis और एक पेरिटोनियल dialysis. आपको टेंथ क्लास में पेरिटोनियल dialysis नहीं पढ़ना है तो इसलिए इसको हम लोग अभी इग्नोर करते हैं। फर्स्ट इज Hemodialysis. इसमें क्या किया जाता है, इसमें जो हमारा ब्लड है जिसमें कि वेस्ट है, जिसमें कि टॉक्सिन्स है, nitrogenous waste है, एक्सेस fluid है, उस ब्लड को बॉडी से निकाल करके एक एक्सटर्नल डिवाइस में पास किया जाता है। उस एक्सटर्नल डिवाइस को आप डायलाइजर भी कह सकते हो, Artificial Kidney भी कह सकते हो। और उसमें जब ये हमारे बॉडी का ब्लड जाता है तो उसमें से जो nitrogenous wastes हैं, जो टॉक्सिन्स हैं, वो उस ब्लड से निकल जाते हैं और फिर वो ब्लड को वापस हमारे बॉडी में डाल दिया जाता है। अब सवाल उठता है कि आखिर हमारे बॉडी में ऐसा क्या डिफेक्ट आ जाता है कि हमें एक Artificial Kidney की ज़रूरत पड़ती है।
तो kidney जो है वो एक बहुत ही वाइटल ऑर्गन है हमारे बॉडी का। अब क्या होता है, कभी इन्फेक्शन के कारण या फिर कोई चोट, इंजरी हो गई, कोई चोट लग गया उसके कारण, या फिर ब्लड फ्लो अगर प्रॉपर नहीं और kidney में प्रॉपरली ब्लड फ्लो नहीं कर रहा है, रिस्ट्रिक्टेड ब्लड फ्लो है, तो ऐसे कुछ रीजंस की वजह से जो हमारा kidney है वो nitrogenous waste को कम्प्लीटली ब्लड से अलग नहीं कर पाता है, हमारे ब्लड को कम्प्लीटली क्लीन नहीं कर पाता है। और ऐसे केस में क्या होगा, जो टॉक्सिन्स है वो हमारे ब्लड में रह जाएंगे, उनका एक्यूमुलेशन हो जाएगा, वो जमा हो जाएंगे और तब एक इंसान का डेथ भी हो सकता है। तो वैसे केस में जिनका kidney कम्प्लीटली ब्लड को क्लीन नहीं कर पा रहा है, हमें एक artificial kidney की मदद लेनी पड़ती है जो कि dialysis के प्रोसेस के थ्रू हमारे ब्लड को प्योरीफाई करता है। dialysis का प्रोसेस वही जो मैंने फर्स्ट आपको टर्म बतलाया था कि एक लिक्विड में से जो पार्टिकल्स हैं उनको अलग करना। तो जो हमारा ब्लड है उसमें से हम nitrogenous wastes और टॉक्सिन्स को अलग करते हैं। सो इस dialysis के प्रोसेस के थ्रू हम ब्लड को प्यूरिफाई करते हैं और जो डिवाइस है जिससे कि ये ब्लड प्यूरिफाई होने का काम होता है, that device is called artificial kidney. देखिए, हम लोग सिर्फ टेंथ क्लास में जितना पढ़ना है उतना ही डिस्कस करें, तो हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। लेकिन एक जो artificial kidney होता है, जो एक डायलाइज़र होता है, उसका कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होता है। उधर एक पेशेंट है जिसके हाथ में से आर्टरी से ब्लड ले जाया जा रहा है और इस artificial kidney के अंदर आप देख सकते हैं कि कुछ ट्यूब्स हैं। वो ट्यूब्स के जो मेम्ब्रेन होते हैं वो सेमी परमिएबल होते हैं और इस ट्यूब के बाहर जो यहाँ पे खाली स्पेस है उसमें एक dialysing सॉल्यूशन है। अब क्या है कि जो ब्लड है जो कि इस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन्स के थ्रू पास कर रहा है और जो ये dialysing fluid है, इस दोनों का osmotic pressure को सेम मेंटेन किया जाता है। osmosis का प्रोसेस क्या है कि जब कोई लिक्विड हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करती है, एक्चुअली होना चाहिए कोई सॉल्वेंट जो हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करती है, पर यहाँ समझने के लिए मैं लिक्विड कह रही हूँ। बोल रहा है यहाँ पे कि उस ब्लड का osmotic pressure और वो जो dialysing fluid है उसका osmotic pressure हमको सेम मेंटेन करना है। मतलब कि दोनों ही फ्लूइड्स का, चाहे वो ब्लड हो चाहे वो dialysing सॉल्यूशन हो, दोनों का प्रेशर सेम होगा। अब क्या है कि ये जो ब्लड का osmotic pressure और जो fluid dialysing fluid है उसका osmotic pressure उसको सेम रखा गया है। मतलब कि osmosis के थ्रू ना तो बाहर का फ्लूइड अंदर आएगा ना तो ब्लड जो है वो बाहर जाएगा, क्योंकि दोनों का प्रेशर सेम है तो कहीं पे भी हाई या लो कॉन्सेंट्रेशन की बात ही नहीं है, तो जो फ्लूइड्स है वो मूव नहीं करेंगे। तो ब्लड का osmotic pressure और फ्लूइड के osmotic pressure same होने से ये बेनिफिट होता है कि एक्सचेंज नहीं होता सॉल्वेंट्स का। लेकिन क्या है कि एक डिफरेंस है, ब्लड में nitrogenous wastes हैं, ब्लड में टॉक्सिन्स है, लेकिन जो dialysing fluid है उसमें nitrogenous waste नहीं है।
तो एक प्रोसेस होता है diffusion, जिसमें कि हाई कॉन्सेंट्रेशन से चीज़ें लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करती हैं। तो उसी तरह से यहाँ पे भी क्या होगा कि ये जो मेम्ब्रेन है इसके अंदर में nitrogenous waste है, पर dialysing fluid में nitrogenous waste नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो ट्यूब्स है जिससे ब्लड फ्लो कर रहा है उसके मेम्ब्रेन सेमी परमिएबल हैं। तो क्या होगा कि जो nitrogenous waste जो ट्यूब्स के अंदर हाई कॉन्सेंट्रेशन में है वो बाहर dialysing fluid की तरफ मूव करेगा by the process of diffusion, क्योंकि ब्लड में उनका कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है और dialysing fluid में उनका कोई अमाउंट ही नहीं है। तो क्लियर कट बात है कि diffusion से वो ब्लड के अंदर हाई कॉन्सेंट्रेशन से बाहर की तरफ मूव करेगा और इस तरह से हमारे ब्लड से nitrogenous waste remove हो जाएगा और ब्लड वापस से हमारे बॉडी में डाल दिया जाएगा। अगर आपने kidney में जो उसका फंक्शनल यूनिट होता है, स्ट्रक्चरल यूनिट होता है nephron, अगर उसका वीडियो आपने देखा होगा, मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आपने देखा होगा कि उसमें एक प्रोसेस होता है re-absorption, मतलब ब्लड पास करता है nephron के थ्रू प्यूरिफिकेशन के प्रोसेस के दौरान और उसमें से कुछ फ्लूइड्स वापस ब्लड में एब्जॉर्ब हो जाता है। Artificial kidney का फंक्शन काफ़ी कुछ सिमिलर होता है kidney से, बस वही एक डिफरेंस है कि kidney के केस में, nephron के केस में re-absorption होता है, इस केस में artificial kidney के केस में कुछ भी रीएब्जॉर्ब नहीं होता है, बस nitrogenous waste निकल जाता है ब्लड से उस dialysing fluid में और कोई भी चीज़ का re-absorption का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है। क्योंकि एक एवरेज एक दिन में हमारे kidney में जो इनिशियल filtrate जाता है 180 लीटर लिक्विड होता है, लेकिन एक्चुअली जो यूरिन का अमाउंट हम दिन भर में बॉडी से निकालते हैं वो एक लीटर से दो लीटर ही होता है। तो इसका मतलब क्या कि 180 लीटर में से 1 या 2 लीटर ही होता है जो हम बॉडी से रिमूव करते हैं एज यूरिन। इसका मतलब जो बचे हुए 178 या 179 लीटर जो लिक्विड है, जो filtrate है, वो वापस रीअब्जॉर्ब हो जाता है ब्लड में। तो मैंने रैंडमली एक डायग्राम बनाया है, मेरा डायग्राम जो है ड्राइंग बहुत ही ख़राब है इसलिए उस पर मत जाइए। बस एक बात समझना है कि यहाँ से ब्लड एंटर कर रहा है, यहाँ से ब्लड एग्जिट कर रहा है, जो कि हमारे वेन्स में जाएगा। यहाँ पे आर्टरीज है, इधर से वेन्स में वो कनेक्ट होगा हमारे रिस्ट के। यहाँ पे क्या है कि ये ब्लड जो इस ट्यूब्स में फ्लो कर रहा है वो ब्लड का osmotic pressure और जो यहाँ पे आपका dialysing सॉल्यूशन है इसका osmotic pressure same है, इसलिए fluid का मूवमेंट नहीं होगा। लेकिन इस ब्लड के अंदर nitrogenous waste हैं जो कि इस fluid में नहीं है। तो ये जो semi-permeable membrane है ट्यूब्स का, उसके थ्रू जो nitrogenous waste है वो बाहर निकल जाएंगे और फिर वो इधर कलेक्ट हो जाएंगे और फ्रेश dialysing सॉल्यूशन इसमें कॉन्टिन्यूसली एंटर करते रहता है। तो ब्लड जितने देर तक यहाँ पर आता जाएगा उसका nitrogenous waste remove होता जाएगा by the process of diffusion. So guys, hope आपको ये प्रोसेसेस सारे अच्छे से समझ आ गए हों। फिर भी कोई डाउट हो feel free to mention it in the comment box below, या फिर आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस है Swarnshikha twenty eight at the rate Gmail dot com. See you in the next video with some new topics. Till then, keep smiling. Have wonderful days.